देख सकते हैं आप उजड़े हुए घर, उखड़े हुए पेड़ और हर तरफ पानी का सैलाब, यही बस दिख दिख रहा है हमें संगम नगरी पे। और ऐसे में चलते जो हमारे नाविक होते हैं उनके ऊपर बड़ी जिम्मेदारियां भी आ जाती हैं और उनका जीवन किस तरीके से प्रभावित होता है जब बाढ़ जैसी समस्या देखने को मिलती है, उसको हम थोड़ा समझेंगे आज। तो हमारे साथ मौजूद हैं भैया, आपका नाम जानना चाहेंगे।
<clears throat> मेरा नाम अशोक कुमार निषाद है, जिला निषाद सभा बोट में उत्थान समिति नाविक संघ उपाध्यक्ष।
तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या समस्याएं आपको देखने को मिलती हैं जब बाढ़ आती है, तो क्या-क्या परेशानियां उठाने को आप लोग उठाते हैं?
बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। गंगा मैया का ऐसा कृपा होता है कि गंगा मैया बता के नहीं आती, अटेंडम चली आती हैं। यहाँ कम से कम चार से पाँच सौ झुग्गी झोपड़ी रहता है, चार हज़ार तीन हज़ार पंडे लोग रहते हैं। हम लोग का जो समस्या है, हम लोग को सेवा करने का जो उन्हें मौका मिलता है, हम लोग सभी को बाढ़ से सुरक्षित उनके स्थान तक पहुंचाते हैं।
इस समय बाढ़ में आपको रोज़गार तो मिलना इस मुश्किल है। अभी तो हम लोग अपने ही नाव को किनारे की तरफ ले जाते हैं, हटाते बढ़ाते हैं, जितने लोगों की मदद कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा हमारे नाविक उनके घरों में जा जा के उनकी मदद कर रहे हैं। अभी भी लगे हुए हैं, लगातार उनकी मदद में लगे हुए हैं इस समय।
तो अभी की हम बात करें, अगर यहाँ पे संगम नगरी प्रयागराज में हम हैं और यहाँ की बात करें, संगम पर हम हैं, तो कितना अभी पानी बढ़ चुका है?
पानी लगभग हनुमान मंदिर तक पहुंच चुका है। हनुमान मंदिर डूब गया है, पानी अब ब्रेक हो गया है, रुक गया है एक तरह से।
तो प्रशासन से हम यही कहेंगे कि इनकी जो मांगे हैं, जो ज़रूरतें हैं, उसको ज़रूर सुना जाए, क्योंकि इस टाइम पे यही है। अगर ये मदद के लिए नहीं आएंगे तो काफ़ी सारी दिक्कतें आ सकती हैं। पर ये बिल्कुल जो है निःशुल्क इनकी सेवाएं रहती हैं और आगे बढ़ के लोगों की मदद के लिए आते हैं, तो प्रशासन को भी बिल्कुल इनके लिए सोचना चाहिए। वीडियो जर्नलिस्ट संजीव मिश्रा के साथ अनम फातिमा, Bharat Express, प्रयागराज।